श्रीनिवास, कांकेर से बड़ी खबर के इस वक्त बात करेंगे। आज chhattisgarh के दौरे पर हैं रक्षा मंत्री rajnath singh. rajnath singh Kanker में जनसभा को संबोधित करेंगे। पद्मश्री अजय मंडावी के घर जाकर मुलाकात भी करेंगे। केंद्र सरकार के नौ साल पूरे होने पर कार्यक्रम का आयोजन रखा गया है। विधानसभा चुनाव को लेकर कार्यकर्ताओं में जोश भरेंगे rajnath singh. बस्तर में चुनावी शंखनाद करेंगे। तो चुनावी शंखनाद होने जा रहा है और बस्तर से इसकी शुरुआत है। rajnath singh बस्तर में चुनावी शंखनाद करेंगे। आज बस्तर के दौरे पर हैं rajnath singh और कई सारे लोग इसमें शामिल होंगे। बड़ा कार्यक्रम रखा गया है। नौ साल पूरे हुए हैं और नौ साल पर यह कार्यक्रम बड़ा रखा गया है। rajnath singh वहां पर मौजूद रहेंगे। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ सहयोगी खेम नारायण जुड़ रहे हैं। खेम नारायण, बड़ा आयोजन किया गया है बस्तर में और rajnath singh पहुंच रहे हैं बस्तर, शंखनाद करेंगे। चुनावी शंखनाद कितना खास रहेगा, किस तरह की तैयारियां हैं, बताइए।
जी, आपको मैं बता दूं कि काफ़ी लंबे अरसे के बाद जो है चूंकि अब विधानसभा चुनाव का काउंटडाउन शुरू हो गया है, तो भारतीय जनता पार्टी जो है अपने एक बड़े लीडर लोकसभा स्तर की आज एक आम सभा जो है कांकेर में रखी गई है, जिसमें देश के रक्षा मंत्री जो है rajnath singh दोपहर में यहां पर आएंगे और लोकसभा स्तर के जितने भी कार्यकर्ता यहां पर शामिल होंगे उनको आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर रिचार्ज किया जाएगा। और हालांकि ये ये कार्यक्रम जो है केंद्र सरकार के नौ वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में जो है एक माह जो चलने वाला है उसके उस रखा गया है। और लोकसभा स्तर पर आकर जो है rajnath singh जो है केंद्र सरकार के जो नौ वर्ष के कार्य हैं उनका बखान भी करेंगे और उसी के साथ साथ जो है आने वाले जो दो हज़ार तेईस में chhattisgarh में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं उसकी जो है तैयारी के रूप में भी इसे देखा जा रहा है। और यहाँ पर आठ विधानसभा के जो भाजपा कार्यकर्ता हैं वो यहाँ पर शामिल होंगे और उनको जो है rajnath singh जो है टिप्स देंगे और आने वाला जो विधानसभा चुनाव है और जो भाजपा सत्ताहीन सत्ता से बाहर हो चुकी है उसको सत्ता में वापस लाने की ये जो तैयारी है और एक बड़ा जो कार्यक्रम है यहाँ पर कांकेर लोकसभा क्षेत्र में जो है आयोजित की गई है। जी
वाकई सत्ता में वापस आने का जोर पूरा लगाया जा रहा है बीजेपी द्वारा। बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी को साझा करने के लिए। विधानसभा चुनाव को लेकर जगदलपुर में बीजेपी ने कांग्रेस पार्षद के इलाके में जनसंपर्क अभियान चलाया। बीजेपी पार्षद ने नगर निगम की नाकामी और केंद्र सरकार की नौ साल की उपलब्धियों को लोगों को बताया। तो वहीं बीजेपी ने के जनसंपर्क अभियान पर कांग्रेस ने कहा कि इससे बीजेपी को कोई फायदा नहीं होगा। बिलासपुर से बड़ी खबर की बात करेंगे। हवाई जन संघर्ष समिति।